पूरे दिन जो भी नर्स उसके पास में आती वो उसको एकी बात कहता कि मुझे कुई ऐसा इंजेक्शन दे दो जिससे कि मैं मर जाओ अब मैं और जीना नहीं चाहता ऐसी जिन्दगी का मैं क्या करूँ तो उसको जो दोस था उस कमरे में क्योंकि वो चल फिर सकता था तो रोज सुबह और रोज शाम को उस कमरे में एक खिड़की थी उसके पास में जाकर के खड़ा हो जाता और अपने दोस को बता था कि उस खिड़की के भार क्या चल रहा है बिल्कुल नीला आसमान है सफेद बादल है हलकी हलकी हवा चल रही है और कुछ पंची उड़ रहे है एक बहुती सुंदर बीच है जहांपर कुछ बच्चे मिट्टी के घरॉंदे बना रहे है कुछ लोग हैं जो वहाँ पर बैठे वोई बस समुद्र की लहरों को देख रहे है कुछ लोग जॉगिंग कर रहे है कोई एकसरसाइज कर रहा है कोई पतंग उड़ा रहा है वहाँ पर एक आईसक्रीम की स्टॉल है जहांपर कुछ लोग आकर कि आईसक्रीम खा रहे है और संसेट के टाइम पर जो पानी है वो पूरा गोल्डन हो जाता है और चमकने लगता है तो शुरू में तो जब उसने वो सब बताना शुरू किया तो उसके दोस्त के ओपर जादा असर नहीं हुआ लेकि धीरे धीरे उसके अंदर जीने की चाहा जागने लगी अब वो सुबह का इंतजार करने लगा कि जल्दी से सुबह हो और मेरा दोस्त मुझे बताए कि आज यहां पर क्या हो रहा है कुछ दिन तक ऐसे ही चलता रहा फिर एक दिन जब वो सुबह उठा तो उसने देखा कि सामने वाला बैट खाली है फिर उसने नर्स को बलाया और उसे पूछा कि क्या वो डिस्चार्ज हो गया है तो नर्स ने कहा कि आपको तो उन्होंने बताया होगा उनके पास कुछी दिन बागी थे और कल रात को ही उनकी डेथ हो गई है ये सुन करके उसके अंदर की उमीद पूरी तरह से तूट गई क्योंकि सिर्फ उसका दोस्ती था जिसने उसको बाहर की दुनिया से जोड़ा हुआ था जिसकी वज़े से वो जान पाता था कि बाहर क्या हो रहा है और ये दुनिया कितनी खुबसूरत है तो कुछ दिन तक तो वो रोता रहा और उसने जीने की चाह छोड़ दी लेकिन दूसरी ही तरफ से उसके अंदर कही न कही एक नही चाह पैदा हुई कि काश मरने से पहले एक बार मैं खुद अपनी आखों से देखू इस खिड़की के बार कि दुनिया कैसी है जैसे जैसे उसकी यह चाह बढ़ने लगी उसको अपने अंदर एक अजीब सी एनरजी महसूस होने लगी और फिर एक दिन उसने अपनी पूरी ताकत लगा दी और किसी तरीके से वो बेट से नीचे गिरा और पकड़ पकड़ करके पकड़ पकड़ करके किसी तरह से उस खिड़की तक पहुचा फिर उस खिड़की को पकड़ करके वो खड़ा हुआ और खिड़की के बाहर देख लिया लेकिन खिड़की के बाहर देखते ही वो गुसे से भर गया उसने जोर से नर्स को आवाज लगाई और जैसे नर्स आई उसने नर्स से पूछा ये तुमने क्या किया ये खिड़की के बार काली दिवार क्यों खड़ी कर दी तो नर्स को समझ नहीं आया वो क्या बोल रहा है और बोली कि मुझे 5 साल हो गए हैं यहाँ पर जब से मैं आई हूँ तब से तो एक काली दिवार यहाँ पर है तब जा करके उसको समझ आया कि उसका वो दोस्त उससे जूट बोल रहा था और उसने नर्स से पूछा अगर ये काली दिवार पिछले पांच साल से यहां पर है तो मेरे दोस्त ने मुझसे जूट क्यों कहा तो नर्स थोड़ा सा मुस्कुराई और बोली कि मैं ये तो नहीं जानती कि उन्होंने आपसे जूट क्यों कहा लेकिन मैं इतना जरूर जानती हूं कि जो भी कुछ उन्होंने आपसे कहा उसी वज़े से आप अभी अपने पैरों पर खड़े है तो इस कहानी से हमको ये सीखने को मिलता है कि जो हमारे शम्द हैं जो हमारे वर्ड्स हैं जो हम अपने मुझसे बाहर निकालते हैं उसमें इतनी पावर है जिसकी कोई हद नहीं है वो किसी आदमी को गिरा भी सकते हैं और उसको उठा भी सकते हैं तो अब आप के उपर है कि आप अपनी इस पावर को यूज करते हो या मिस यूज करते हो